बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel, welcome back to another video. कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है कि मेरे सब फ्रेंड्स बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड देखिए, आज हम बहुत यम्मी से शाही टुकड़े बनाने वाले हैं, तो मैं आपके साथ भी इसकी रेसिपी शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो फ्रेंड्स शाही टुकड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका शीरा तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप भर के मैंने पानी का लिया है। ये कप था जी मेरे पास, और अब एक कप ही हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। इसकी हमें थिक सी कंसिस्टेंसी चाहिए। इसका जी हम, हम शीरा बना लेंगे। इसको जी तब तक के लिए पकने दें जब तक चीनी जो है वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारा अच्छा सा ये एक शीरा तैयार हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं जी जो हमारा शीरा है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। आ, तो फ्रेंड जी आप देख सकते हैं जो हमारा शीरा है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब जी हम अपनी रबड़ी तैयार कर लेते हैं। आ, तो फ्रेंड्स यहाँ पे रबड़ी बनाने के लिए दो कप भर के मैंने यहाँ पे दूध के लिए हैं। आ, तो जी इसको अब हम गाढ़ा होने के लिए रख देते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जी यहाँ पे जो हमारा दूध है वो पंद्रह मिनट तक मैंने इसको हल्की आंच पे पकने दिया है। दूध है वो अब एक कप रह गया है। इसमें जी मैंने हाफ टी स्पून इलायची का पाउडर ऐड कर दिया है। तो इसमें जब हम थोड़े से नट्स ऐड करेंगे, यहाँ पे जी इसमें आप थोड़े से नट्स ऐड कर दीजिए। इसमें हम चीनी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें मैं कंडेंस्ड मिल्क ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे जी इसमें मैंने होममेड हाफ कप मैंने इसमें कंडेंस मिल्क ऐड कर दिया है। आ, ये जी कंडेंस मिल्क की रेसिपी भी इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे जी ब्रेड की स्लाइसेस को फ्राई करने के लिए मैं पैन में थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। मैं जिनको शैलो फ्राई करूँगी, आप इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये मेरे पास पांच स्लाइसेस थे, उनके जी जो मैंने किनारे हैं उनको रिमूव करके इनको दरमियान से इस तरह कट कर लिया है। आ, तो जी अब इनको आप आ, इस पैन में अच्छे से इनको फ्राई कर लीजिए। जब इनका कलर ब्राउन आ जाए, ये देख सकते हैं जी इस तरह का जब कलर आ जाए तो आप इनको जी निकाल लीजिए। इस तरह जी आप वन बाय वन करके आप सभी को अच्छे से कर इनको फ्राई कर लीजिए। और जी वहाँ पे कंडेंस मिल्क ऐड करके मैंने जो हमारी रबड़ी है उसको एक से दो मिनट तक के लिए पका लिया था। अब हमारी रबड़ी भी रेडी है। इस तरह जी आप सभी स्लाइसेस को अच्छे से इसमें शैलो फ्राई कर सकते हैं और हमें ये कलर चाहिए। आ, तो जी यहाँ पे हमारी सभी चीज़ें जो हैं वो रेडी हो चुकी हैं। अब जी आप ये स्लाइसेस लीजिए और ये जो हमने शीरा तैयार किया था इसमें आप इसको अच्छे से डिप कीजिए।
और जी इस तरह आप एक बर्तन में इनको सेट करते जाइए। आप जी सभी स्लाइसेस को वन बाय वन करके शीरे में डिप करते जाएं और जी यहाँ पे सेट कर दें। यहाँ पे आप देख सकते हैं जी हमारे सभी स्लाइसेस इनको हमने शीरे में डिप कर लिया है। अब जी इसके ऊपर हमने जो अपनी रबड़ी तैयार की है वो इसके ऊपर हम ऐड कर देंगे। आ, वो ये देख सकते हैं जी हमने इसमें जो सारी रबड़ी तैयार की थी वो ऐड कर दी है। इसमें जब आप नट्स ऐड कर सकते हैं, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं माशाल्लाह से हमारे शाही टुकड़े तैयार हैं, बहुत मज़े के माशाल्लाह से बने थे। आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत कम टाइम में, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हमने बहुत शॉर्ट से टाइम में इसको हमने तैयार किया है। बहुत मज़े के बने थे, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे फीडबैक दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कंडेंस्ड मिल्क की रेसिपी मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।